हेलो दोस्तों, S.k electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आप अच्छे ही रहोगे। दोस्तों हाईमेटिक के नाम से मेरे पास 12 वोल्ट का अडेप्टर आया रिपेयर होने के लिए। अब ये किस चीज़ का है? Spray machine नहीं होती है वो। इसमें थोड़ा सा सिस्टम ऐसा होता है, जब इसमें हम 12 वोल्ट देते हैं और अपनी चौदह पॉइंट चालीस वोल्ट में, मतलब जैसे हम इसमें मतलब बैटरी कनेक्टर चौदह पॉइंट चालीस में अपने आप ये कट मार जाता है, ऑटोमेटिक होता है। तो दोस्तों ये ख़राब हो चुका है क्योंकि ये काफ़ी महंगा भी हो जाता है, कभी कभी किसी किसी के यहाँ मिलता भी नहीं है। तो दोस्तों देखिए हम इसे रिपेयर करने जा रहे हैं। ये देखिए मेन बोर्ड में भी लगा दिया, सीरीज में भी लगा दिया, इसमें कोई भी लाइट नहीं आ रही है। देखिए मैं आपको प्लग लगा के दिखाता हूँ, कभी आप ये सोचो कि लाइट ही नहीं थी किसी, क्या पता पागल बना। दोस्तों हमारा काम ऐसा नहीं है, हम जो भी बनाते हैं बिल्कुल रियल बनाते हैं। ये देखिए ये अडेप्टर हमारा अब ख़राब हो चुका है। अब देखेंगे इसे खोल के क्या समस्या है। सबसे पहले हम फिजिकली चीज़ें देख लेते हैं, जैसे प्लग हुआ, कहीं से कटपिट तो नहीं रहा है भाई, कहाँ से टूट तो नहीं रहा है। तो ये चीज़ें हमें पहले जांचनी होती हैं। पर लेकिन दोस्तों वो इसके अंदर नहीं है ऐसा कुछ, इसके अंदर ही इंटरनली फॉल्ट है। तो दोस्तों इसे खोल के देखेंगे क्या समस्या आई होगी। तो ये जो पेच होते हैं दोस्तों इस चिटके, यानी कि जो पेपर जो लगा होता है एक तरह का, इस पर जो लोगो लगा होता है, इसके नीचे दो पेच मिलते हैं आपको। ये काफ़ी टाइट लगा, आपको उंगली स्पर्श करके देखना है, जहाँ पे आपको होल लगे वहाँ पे आपको इस तरह से इसे पेपर को उखाड़ करके वहाँ से निकाल सकते हो, और या वैसे पेज को खोल सकते हो। लेकिन उससे यह लेबल फट जाता है, इससे यह दोस्तों आराम से निकाल के लेबल को और पेज खोल लेते हैं, उसके दिक्कत ठीक हो जाता है। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक बने रहना। अगर वाकई में आप काम सीखना चाहते हो और बंदे हमारे चैनल पे नए हैं आप, तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल फ्री है यार, बिल्कुल फ्री ज्ञान मिल रहा है, क्या दिक्कत है आपको, कोई नुकसान नहीं है। कुछ यहाँ पे पा के ही जाओगे, कुछ खो के नहीं जाओगे, आप बेफिक्र होकर रहिए, बिल्कुल फ्री ज्ञान है यहाँ पे, कोई ज्वाइनिंग चार्ज नहीं, कोई पैसा नहीं, कोई कोर्स हम बेचते वेचते नहीं, बिल्कुल जेन्युइन तरीके से एकदम कंप्लीट। अब देखिए सबसे पहले हमें स्टार्टिंग करना है बोर्ड में फिजिकली चीज़ें। फिजिकली यहाँ पे फ्रंट साइड से सही है, बैक साइड से देखते हैं। देखिए बैक साइड से हमें एक जंपर जला हुआ दिख रहा है, अभी दिखाता हूँ। देखिए यहाँ से कोने में एक जंपर जला हुआ दिख रहा है जो कि डायरेक्ट रेक्टिफायर पे जा रहा है। रेक्टिफायर क्या, जो minus minus to plus minus में चेंज करता है। ये देखिए यहाँ पे हमारा ये प्रिंट जो है ट्रैक जला हुआ है, आपने देख लिया। अब एक काम करते हैं, इस ट्रैक को एक बार डायरेक्ट करके देखते हैं, यानी कि जहाँ से ये ट्रैक आ रहा था उस पिन पे डायरेक्ट लीड लगा के देखते हैं। और याद रहे जब भी आप ये काम करें सावधानी से करें, बहुत अच्छे से करें, कोई दिक्कत ना होनी चाहिए। और सीरीज बोर्ड में हमेशा सीरीज बोर्ड का उपयोग करें। और जब भी आप इसको काम को करें दोस्तों, आ, मतलब पृथ्वी से आपके सतह पे पैर ना रखे हो, ऊपर हो। ये देखिए फुल शॉर्टिंग दिखा रहा है, देखिए कोई भी इंडिकेशन इसमें शो नहीं हो रहा, फुल शॉर्टिंग दिखा रहा है। इसका मतलब यहाँ पे हमारा रेक्टिफायर भी शॉर्ट हो सकता है, मेन आईसी भी शॉर्ट हो सकती है, ऐसे हम ट्रांसफार्मर भी शॉर्ट हो सकता है, कैपेसिटर भी शॉर्ट हो सकता है, काफ़ी सारी चीज़ें शॉर्ट हो सकती हैं। तो सबसे पहले स्टार्टिंग कहाँ से होती है? यहाँ पे जो ये रेक्टिफायर लगा हुआ इसी से, तो हमें इस रेक्टिफायर को चेक करना होगा। पहली दो पिन, दूसरी दो पिन, इन पे सभी पे आपस में रीडिंग चेक करनी हो, किसी में शॉर्टिंग ना आए। 500 700 रीडिंग आ जाए कोई दिक्कत नहीं है, मतलब जैसे रेक्टिफायर चेक कर दें, minus minus two plus minus, मतलब कहने मतलब टोटल चारों पिन में से हाफ शॉर्टिंग और फुल शॉर्टिंग भी नहीं आनी चाहिए। हाफ शॉर्टिंग मतलब 200-300 के आसपास रीडिंग भी नहीं आनी चाहिए। तो दोस्तों देखिए पहले ही हम रीडिंग चेक कर रहे हैं, ये देखिए 0.02 दिखा दी इसमें, मतलब पहले ही शॉर्टिंग दिखा दी। देखिए आउटपुट में भी पहले वाली पिन से चेक करें, देखिए सभी में शॉर्टिंग दिखा रहा है। ये देखिए फिलहाल यहाँ पे सभी में शॉर्टिंग। देखिए दोस्तों इनपुट में शॉर्टिंग नहीं दिखानी चाहिए था, आउटपुट में मान लेते कि भाई रेक्टिफायर की आगे जो भी चीज़ लगी हो वो शॉर्ट हो सकती है, लेकिन दोस्तों इनपुट में तो और कुछ चीज़ लगी नहीं रही है मेन लीड से सिवा। अब मेन लीड तो ठीक है यहाँ पे, तो दोस्तों यहाँ पे शॉर्टिंग दिखा रहा है। तो हम क्या करेंगे, इसको हम यहाँ से निकाल लेंगे। किसको बोला, ये जो हमारा रेक्टिफायर लगा है, क्योंकि रेक्टिफायर ही minus minus to plus minus voltage दे रहा है। सबसे पहले इसमें वोल्टेज पे आ रही है। वैसे कंपनी ने देखिए भाई दो सौ ढाई सौ रुपये की तो चीज़ होती है, इसमें एक या दो रुपये का एम ओ भी लगाया जा सकता था, और उसके पहले फ्यूज रेजिस्टेंस, जिससे कि आपके आगे की चीज़ें ना फूकें। देखिए थोड़ा सा मीटर को मैं सही से दिखाता हूँ आपको। अब कंटिन्यूटी, अब मैंने इसे निकाल लिया है, सर्किट में से निकाल लिया। देखिए मैं आपको चेक कर दूँ, देखिए इधर की तरफ भी पिन है, दो पिन, दो दो पिन है टोटल इसमें। ये देखिए मैं यहाँ पे देखिए इसको चेक करूँ, देखिए फुल जीरो जीरो आ रहा है, मतलब ये शॉर्ट है, तो इसको हम यहाँ से निकाल दें। ये देखिए फुल शॉर्ट है। तो इसमें क्या होता है, एक तरफ प्लस माइनस होते हैं, एक तरफ माइनस माइनस, तो जो इधर प्लस माइनस है वो कैपेसिटर पे जाती है। तो अगर आप भाई इतने में इतना हाफ शॉर्ट मतलब शॉर्ट बना रखा है, तो हम क्या कर देंगे, एक रेक्टिव मतलब एक डायोड भी लेके काम चला सकते हैं। एक डायोड का पट्टी वाला सिरा कैपेसिटर के प्लस पे ज्वाइंट करेंगे। अब अगर आपके पास यहाँ पे रेक्टिफायर है तो ठीक है, नहीं है तो ये दोस्तों ये काम भी कर सकते हो। लेकिन दोस्तों ये चीज़ें एसी पे ही वर्क करेंगे, मतलब कहने मतलब ये है जैसे कि ट्रेन होती है उसमें डीसी करंट होता है, याद रखना उसमें डीसी करंट होता है, उसमें ये वर्क नहीं करेगा। वहाँ पे कौन दोस्तों चार्ज करने जा रहा है इसको, इसलिए दोस्तों एक डायोड से ही हम काम चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने ओरिजिनल डायोड लिया है F R two zero seven, तो यहाँ पे मैंने इस डायोड का पट्टी वाला सिरा कैपेसिटर के प्लस पे रखा है, और इसका बिना पट्टी वाला सिरा वो मेन लीड की एक पिन पे है, और एक मेन लीड की जो पिन बची दूसरी वो आपको कैपेसिटर के माइनस पे डायरेक्ट कर देनी है, ठीक है। तो दोस्तों जो हमारे प्लस माइनस वो कैपेसिटर पे आ गए हैं। अब क्या करना है, देखिए दे, आप देख लीजिए, बहुत अच्छे देख लीजिए, ये हमारे यहाँ पे कैपेसिटर लगा, सीधा कैपेसिटर पे यहाँ पे आ गए प्लस, तो दोस्तों इससे मिल गया हमें डायोड से, और जो माइनस है वो डायरेक्ट।
अब देखिए दोस्तों चल तो गया, लेकिन ये ब्लिंकिंग कर रहा है बल्ब, देखिए। लेकिन सीरीज बोर्ड का कोई भी बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है, लेकिन जो इसमें मेन जो बल्ब है, जो पावर के लिए बल्ब इंडिकेटर है, फुल के लिए यानी कि, वो देखिए ब्लिंकिंग कर रहा है, इस तरह से फ्लक्चुएशन सी कर रहा है। तो इसका मतलब क्या हो सकता है, आउटपुट वाला कैपेसिटर भी वीक हो सकता है, इनपुट वाला कैपेसिटर, मतलब मेन कैपेसिटर है वो वाला भी जिस पे हमारा अभी हमने डायोड लगा, आउटपुट वाला भी। तो सबसे पहले आउटपुट वाले पे लगा के देख लेते हैं, क्योंकि उसके चांसेस ज़्यादा होते हैं ख़राब होने के। लेकिन दोस्तों फ्रंट में यानी कि जो पहले है, इसमें पहले भी लगा हुआ वो भी ख़राब हो सकता है। तो अभी हम इसमें लगे लगे भी लगा रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने लगा तो दिया, लेकिन इसमें अभी भी फ्लक्चुएशन है, मतलब बंद चालू बंद चालू की प्रक्रिया जारी है अब, लेकिन थोड़ी कम है, लेकिन फिर भी वो चल रही है। अगर आप थोड़ा गौर से देखेंगे तो कम चालू बंद चालू हो रहा है ये। देखिए, ये देखिए, थोड़ा ध्यान से देखिए, अभी भी मतलब प्रक्रिया वही है, बंद थोड़ा चालू फ्लक्चुएशन कर रहा है, ये देखिए, अब देखिए। तो इसका मतलब दोस्तों जो हमारा मेन कैपेसिटर है 450 वोल्ट या 400 वोल्ट वाला, वो हमारा वीक हो चुका है भाई। इसमें ओवर वोल्टेज से रेक्टिफायर शॉर्ट हुआ है और वहाँ पे जंपर भी फूका है, तो दोस्तों डायरेक्ट करंट गया होगा, सीधी सी बात है, वोल्टेज गई होंगी तो ख़राब हो गया। 450 वोल्ट 10 एम का हम यहाँ पे कैपेसिटर लगाते हैं। चलती लाइन पे आप काम ना करें, हम कर रहे हैं, आप हमें एक्सपीरियंस काफ़ी है, तो दोस्तों आप ये चीज़ ना करें। देखिए मैंने आपके लिए सेफ्टी के लिए हटा दिया है, वैसे बहुत ईजी है, कोई दिक्कत नहीं है, पर लेकिन फिर भी दोस्तों चलती लाइन पे आप काम ना करें। ये देखिए कैपेसिटर हमने फ़िलहाल ऊपर से लगाया है टेस्टिंग के लिए। अब मैं बोर्ड में प्लग को लगाता हूँ, वो वाला कैपेसिटर हमने हटा दिया सेकेंडरी में जो लगा था। ये देखिए, आप देखिए बिल्कुल कंटिन्यू हमारी जो बल्ब एलईडी है बिल्कुल ग्लो बढ़िया हो रही है, कोई भी दिक्कत नहीं है। देखिए कंटिन्यू जल रही है, ठीक है ना। अब जरा इसके वोल्टेज भी टेस्ट कर लेते हैं। अब हमारा ये पास हो गया है, अब कंप्लीट पास देखिए कब होगा, हम मशीन में भी लगा के दिखाएंगे आपको, टेस्ट करके दिखाएंगे भाई वाकई में काम कर रहा है या कोई ऐसी पागलपंती है। हम दोस्तों पूरा संतुष्ट करके भेजते हैं कस्टमर को। अब देखते हैं दोस्तों, इसको हम वोल्टेज चेक करते हैं पहले, देखते हैं आउटपुट में कितनी वोल्टेज आ रही है। देखिए चौदह पॉइंट पैंतालीस छियालीस, बिल्कुल वेरी गुड वोल्टेज है, एकदम बेहतरीन तरीके से। चौदह पॉइंट चालीस ही आती है, वही एक दो कुछ पॉइंट में चल जाता है। देखिए बिल्कुल परफेक्ट वोल्ट है। अब ज़रा इसको लोड पे चेक कर लेते हैं, यानी कि जिस चीज़ के लिए बना है उस चीज़ पे काम करवा के देखते हैं इससे। तो मैं एयर जो वो होती है हमारी Spray machine, उसको लेके आता हूँ। तो मैं यहाँ पे Spray machine को नीचे से उठा दूँ, मेरे पास रखी है, किसान भाई दे के गया था। तो देखिए मैं Spray machine का जो डीसी वाला सॉकेट होता है उसको लगाऊंगा उसमें Spray machine में। यह अभी सीरीज़ में लगा रखा है, देखिए ग्रीन लाइट जल रही है, अभी रेड हो सकती है।
ये देखिए इसके लगाते यहाँ पे चेंज हो रहा है, मैं डायरेक्ट लगाता हूँ इसको। ये देखिए रेड लाइट आ चुकी है और चार्जिंग होने लगा है। देखिए दोस्तों हमारा अडेप्टर ओके हो चुका है, आपके सामने है, चार्जिंग चल चुकी है। पहले ग्रीन था, अब रेड हो गया क्योंकि ये हमारा डिस्चार्ज है, डाउन है। तो दोस्तों हमारा ये काम करने लगा है। देखिए हटा दिया तो ग्रीन हो गई, अब इसे वापसी लगाते हैं, देखिए रेड हो गई। तो यानी कि यार हमारा अडेप्टर बिल्कुल ओके हो चुका है। इस कैपेसिटर को हम ऊपर से लगा देंगे और हमारा काम कंप्लीट। तो इसी तरह से आप रिपेयर कर सकते हो दोस्तों, कुछ ज़्यादा हार्ड फॉल्ट नहीं है, इस तरह से आप कर सकते हो। I hope आपको दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय।